Good morning students students आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज 3.3 एंड इस एक्सरसाइज के अंदर डिवाइड के समय first sum is 234.56 divided by 10 देखिए, कल मैंने आपको पहली वीडियो में हमने 10 से 100 से और 1000 से मल्टीप्लाई की थी, आज हम करेंगे डिवाइड। तो सबसे पहले आप देखिए पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? टू। तो हम पॉइंट को हटा के नीचे क्या लगा लेते हैं? हंड्रेड। टू डिजिट है तो टू ज़ीरो। और डिवाइड को किसमें कन्वर्ट कर लेते हैं? मल्टीप्लाई में। तो आपको पता है डिवाइड को हम जब मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करते हैं तो ये वाली जो टर्म है वो रिवर्स हो जाती है। ये टेन है तो हम इसको कर देंगे वन बाई टेन। तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो यही आ गया। हंड्रेड को टेन से करेंगे तो थाउजेंड आ गया। नीचे कितनी जीरो होगी? थ्री। तो थ्री डिजिट छोड़ के आप क्या लगा दोगे? पॉइंट लगा दोगे। Twenty three point five four five six. पीछे से तीन डिजिट छोड़ के पॉइंट लगा दिया। इसी तरीके से हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई डिवाइड करनी है। तो पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? थ्री। तो नीचे क्या आ गया? थाउजेंड। और डिवाइड को किसमें कन्वर्ट किया? मल्टीप्लाई। तो ये हंड्रेड क्या बन गया? वन बाई हंड्रेड। तो आप देखिए नीचे कितनी जीरो होगी? थ्री और टू, फाइव जीरो। तो आंसर में फाइव डिजिट छोड़ के पॉइंट लगेगा। देखिए one two three four five, यहाँ पे आपका पॉइंट लगा दो। नेक्स्ट है सम थर्ड, हमने इसमें थाउजेंड से डिवाइड करनी है। तो आप देखिए पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? टू। तो नीचे क्या आ गई? टू जीरो हंड्रेड। और इसमें क्या कर दिया हमने? वन बाई थाउजेंड। आपने सभी में ही ऐसे करना है, इसको one by ten, one by hundred, one by thousand कर देना है। तो टोटल आप देख सकते हैं कितनी जीरो होगी? फाइव जीरो। तो आंसर में आपने फाइव डिजिट छोड़ के पॉइंट लगाना है। तो इस तरीके से आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड पार्ट अपना कंप्लीट कर लेना है। बिल्कुल आपने इसी मेथड से ही सम करने हैं। नेक्स्ट है sum number four, five hundred forty seven point five six divided by twelve. हमने इसको ट्वेल्व से डिवाइड करना है तो हम इस तरीके से डिवाइड करेंगे। डिवाइड आप सबको आती है। तो सबसे पहले हम ट्वेल्व का टेबल पढ़ेंगे। ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, फोर पे गया, फोर्टीन में से एट गए सिक्स, फोर में से फोर गए जीरो, आगे से हम उतारेंगे सेवन। ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, यहाँ पे आ गया रिमाइंडर सेवन, आगे से हमने लिया फाइव। ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, सिक्स पे आ गया, फाइव में से टू गए थ्री, आगे से उतारा सिक्स, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। तो देखिए यहाँ पे पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? टू। तो यहाँ पे भी आंसर में टू डिजिट छोड़ के क्या आ गया? पॉइंट आ गया। तो आपने इसी तरीके से देखना है कि यहाँ पे कितने डिजिट है? टू। तो आंसर में भी टू डिजिट छोड़ के पॉइंट लगा दोगे आप। तो इस तरीके से आपने इसके बाकी के सम भी कंप्लीट कर लेने हैं। नेक्स्ट है स्टूडेंट सम नंबर फाइव। देखिए four point five six divided by zero point zero four five six. देख सकते हैं दोनों तरफ पॉइंट है। तो सबसे पहले हम पॉइंट को हटा के नीचे टेन वगैरह जो भी है लगाएंगे। तो देखिए इसमें टू डिजिट है पॉइंट के बाद, four five six by hundred. Divide का साइन ही रखेंगे आप एक बार, यहाँ से भी हम पॉइंट हटाएंगे। पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? वन टू थ्री फोर। तो नीचे कितनी जीरो आ गई? फोर।
अब हम वो करेंगे, डिवाइड को किसमें चेंज करेंगे? मल्टीप्लाई में, और ये वाला जो नंबर है हमारा रिवर्स हो जाएगा। ये हमारा टेन थाउज़ेंड ऊपर चला जाएगा, फोर फिफ्टी सिक्स नीचे। तो फोर फिफ्टी सिक्स से फोर फिफ्टी सिक्स कैंसिल हो गया, देखिए। टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कट गई और यहाँ पे हमारे पास आ गया हंड्रेड। इसी का हमारा डी सम है, देखिए, zero point zero two three two divided zero point eight. तो पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं? फोर फोर ज़ीरो आ गई, डिवाइडेड एट बाई टेन। फिर डिवाइड को हमने किसमें कन्वर्ट किया? मल्टीप्लाई के अंदर टेन बाई एट। तो आप देख सकते हैं ज़ीरो से ज़ीरो कट गई। टू थर्टी टू को हम एट से डिवाइड करेंगे तो ये ट्वेंटी नाइन पे पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। एट वन ज़ा एट और ये ट्वेंटी नाइन पे कट गया। तो ऊपर हमारे पास ज़ीरो कैंसिल होगी तो ऊपर हमारे पास बच गया ट्वेंटी नाइन और नीचे कितनी ज़ीरो है? थ्री। थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट लगा दिया। हमारे पास टू डिजिट है, एक डिजिट हमने अपनी तरफ़ से ज़ीरो लगा दी। तो पॉइंट के बाद टोटल कितने डिजिट होने चाहिए? थ्री डिजिट। तो स्टूडेंट इस तरीके से आपने जो ये एक्सरसाइज है three point three five part तक आपने ये एक्सरसाइज कंप्लीट कर लेनी है। इसके बाकी के जो सम रह गए हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you students.